Basic graphs and their equations. अगर आपके पास आइडेंटिटी फंक्शन है तो इसको आप ग्राफ में कैसे रिप्रेजेंट करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले आइडेंटिटी फंक्शन का डेफिनेशन क्या होता है बेटा? Function of x is equal to x, means x की जो भी वैल्यू रखोगे फंक्शन ऑफ x की वही वैल्यू आएगी। इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं कि y is equal to function of x is equal to x, मतलब y equal to x, x की जो भी वैल्यू आपने डाला y की वैल्यू भी वही आ गई, यस और नो। तो इसका मतलब है x और y directly proportional है, तो ये प्रोपोर्शनल का ग्राफ ये हो गया, you know this is the graph for identity function. इसी तरह से एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन, देखिए एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन मतलब मोड ऑफ x, इसके दो बातें होती हैं। पहली होती है minus x when x is less than 0 and plus x when x is greater than and equal to 0, yes और नो। अगर 0 से बड़ा नंबर है, ठीक है, तो देखो सेम आइडेंटिटी फंक्शन की तरह function of x is equal to x, अगर 0 से बड़ा या इक्वल है तो इसका मतलब यहां से यहां ऐसा चलेगा, यस और नो, ऑब्वियसली यस। अब वहां पे क्या है, माइनस एक्स, जब x की वैल्यू लेस देन 0 है, माना x की वैल्यू 0 से कम है, माना छोटी है, नेगेटिव नंबर है, तो भी वो देखो माइनस एक्स चल रहा है, माना मोड ऑफ x की तरह चल रहा है, तो माइनस माइनस प्लस, माना इस तरह से ग्राफ हो गया। तो this is graph of absolute value function, yes और no. What is the exponential function? नाम से ही पता चल रहा है कि एक्सपोनेंशियल, इसका मतलब धीरे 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 बढ़ रहा है, ठीक है। तो this is the exponential function, you know this one is the exponential function, मतलब function of x is equal to e to the power x. What is the quadratic function? तो function of x equal to x square, मैंने क्या बताया था, क्वा मींस 2, ड्रेटिक माना एक्सपोनेंट माना पावर, जिसमें वेरिएबल के ऊपर पावर 2 रहे उसको quadratic इक्वेशन कहते हैं, और ये पैराबोलिक होता है, ठीक है। तो इसको पैराबोलिक हम लोग इस तरह से डाल दिए। क्यूबिक फंक्शन, तो function of x is equal to x cube, तो इसका कैसे होता है देखो इस तरह से, ध्यान दीजिएगा वंस मोर, क्लियर है। अब logarithmic function log x, log x का डिफरेंशिएशन कैसे करोगे, थोड़ा सा बढ़ेगा और बाद में फिर इस तरह से होता चला जाएगा। अब तुम कहोगे कि सर ये सब तो मुझे याद रखने पड़ जाएंगे। हाँ बेटे, ऐसे तो याद रखना पड़ेगा। कुछ ऐसा भी मेथड है कि जिसमें याद ना रखना पड़े, लर्न ना करना पड़े? हाँ है ना। पहली बात है, 10th class में आपने पढ़ा जो होगा, जिसको बेवकूफ मेथड मैं कहा करता था, ठीक है, कि सबसे पहले, लेकिन ये बेवकूफ नहीं है, सबसे अच्छा मेथड है। यहां पे x लिख दो बेटा, यहां पे फंक्शन ऑफ x जिसको y कहते हैं लिख दीजिए। अब x की वैल्यू, जैसे इस वाले को निकाल रहे हैं, x की वैल्यू आपने 0 रखा तो फंक्शन ऑफ x भी 0 हो गया, 1 रखा तो 1 हो गया, 2 रखा तो 2 हो गया, -1 रखा तो -1 हो गया जी, ठीक है। अब देखो x 0 y 0, x1 y1, x2 y2, x minus 1 y minus 1। देखिए इसी तरह से इसको भी पुट कर दोगे, इसी तरह से इसको भी पुट कर दोगे। कहने का मतलब क्या है, ये जो रिजल्ट आता है ना वो इसी मेथड से, 10th class के मेथड से, ग्राफिकल मेथड है, वहीं से ही आता है। लेकिन हमें बार बार उतना पुट करके नहीं देखना है, इसलिए हमें लर्न रख लेना पड़ता है कि ये कैसा हो गया जी, ये आइडेंटिटी फंक्शन हो गया, ये मॉडुलस फंक्शन हो गया जिसको एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन कहते हैं, इसको एक्सपोनेंशियल फंक्शन कहते हैं, इसको लॉगरिथमिक कहते हैं, इसको Quadratic कहते हैं, इसको क्यूबिक फंक्शन कहते हैं। लेकिन याद रखना मॉडुलस जो होगा इसमें जब दोनों वैल्यूज के लिए तब मॉडुलस, एक्चुअल में इसका नाम एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन ही है। And you know this one is the logarithmic function. Square root function of x is equal to root under x. देखो स्क्वायर रूट इसी को कहते हैं ना कि जिसपे यहाँ पे एक्सपोनेंट क्या होता है 2, मतलब 1/2, मतलब x to the power 1/2, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग, यस और नो। तो अब इसका कैसा ग्राफ होगा स्क्वायर रूट का, you know this is the graph for square root. Value डाल के आप देख लीजिएगा, ये स्क्वायर रूट का ग्राफ होगा। Next cubic root, you know this is the cubic root. अब देखना ये क्यूब और क्यूबिक दोनों डिफरेंट है। क्यूब में क्या होता था, ऐसे आता था फिर ऐसे जाता है, इन क्यूब रूट में नीचे से थोड़ा सा जाता है, ध्यान रखना है बेटा, क्योंकि पावर 1/3 है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, x to the power 1/3, ठीक है। और अगर ज्यादा दिक्कत हो कभी भी तो क्या कीजिएगा, इस मेथड को, 10th class के मेथड को x और function of x value put कर करके आप ड्राइव कर सकते हैं। लेकिन मैं तो कहूंगा कि लर्न रखना बेटा, ये जनरल graphs हैं और उसके इक्वेशन है। अब circle x square plus y square equal to r square, तो you know this is the circle x square plus y square equal to r square, because this is centre और यहां से यहां इसका रेडियस are हो गया, यस और नो। तो इसको ऐसे भी लिखते हैं, सर्कल का एक इक्वेशन ऐसा भी लिखते हैं हम लोग, x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square, ठीक है। यहाँ पे h और k दोनों की वैल्यू 0 0 है, इसलिए ऐसा, अदरवाइज क्या होगा, सर्कल इधर या उधर या ऊपर या नीचे जाएगा। Next one is called reciprocal graph, so easy. Function of x is equal to 1 upon x, ठीक है। x की वैल्यू आप बढ़ा रहे हो तो y की वैल्यू घट रही है, x की वैल्यू बढ़ा रहे हो तो y की वैल्यू घट रही है, x की वैल्यू बढ़ा रहे हो तो y की वैल्यू घट रही है। This is the graph for reciprocal function. ये फर्स्ट एंड थर्ड क्वाड्रेंट में होता है। अब रेसिप्रोकल स्क्वायर्ड फंक्शन मतलब 1 अपॉन एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर तो हमेशा पॉजिटिव ही होगा, ठीक है। और लेकिन हाँ ये रेसिप्रोकल है तो इसको कैसे लिखेंगे, देखो ये थोड़ा ऊपर से चला जाएगा, ये देखना थोड़ा नीचे गया है और ये ऊपर ऊपर से चला जाएगा जी, ये थोड़ा सा ऊपर ऊपर से चला जाएगा। This one is called reciprocal squared.
अब एलिप्स का इक्वेशन तुमको कैसे, इस सर्कल और एलिप्स में डिफरेंस क्या होता है? सर्कल में क्या होता है, सारे रेडियस इक्वल होता है। एलिप्स में क्या होता है, एक साइड खींच दिया होता है। दिखाता हूं मैं, you know this is the graph of ellipse, ठीक है। यहां क्या है, ये देखो, ये वाला डिस्टेंस ज्यादा है, ये वाला डिस्टेंस ज्यादा है, ये वाला डिस्टेंस कम है। इसको क्या कहते हैं, मेजर एक्सिस। इसको क्या कहते हैं, माइनर एक्सिस। अब देखो x के नीचे a है तो ये a major axis का डिस्टेंस हो गया, मतलब ये वाला कोऑर्डिनेट हो गया a, 0। यहां पे पॉइंट क्या हो गया बेटा, -a, 0। और y का जो है b है, तो यहां पे क्या लिखेंगे, 0, b, and you know here it is the 0, minus b. So this is the graph for ellipse. Once more, this one is the square root function of x equal to root under x. This is the cubic root. This one is the circle. This one is the reciprocal function. This one is the reciprocal squared, and you know this one is the ellipse.